Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से हम बेकार चीज़ों से भी अपने घर को ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। तो हम उनको बेकार समझकर या तो फेंक देते हैं या फिर ऐसे ही कबाड़ में पड़ा रहता है। तो हम उन्हीं का यूज़ करते हुए आज देखेंगे इस वीडियो में कि हम किस तरीके से अपने घर को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर देखी जो प्लास्टिक वाली कैरी बैग होती है वो ली है। यहाँ पर देखिए लक्स कोजी जो बनियान की लेके आते हैं उसी में से निकलती है, या फिर लोअर टी शर्ट भी लेके आते हैं तो उसी में से भी निकल सकती है। तो इसको मैंने इस तरीके से देखिए नीचे की तरफ से अंदर की साइड से इसको फोल्ड कर लिया है। तो हमें इसको पहले अच्छे से इसको फोल्ड कर लेना है कॉर्नर्स को निकालते हुए। अगर आपके पास इस तरीके से प्लास्टिक ये नहीं है तो आप अगर हम जैसे भुजिए लेके आते हैं तो भुजियों के साथ भी इस टाइप की लॉक वाली प्लास्टिक वाली कैरी बैग होती है तो हम उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसको यहाँ से अच्छे से इसको सेट कर लिया है। सेट करने के बाद देखिए ये मैंने यहाँ पर वॉलपेपर लिया है जिसको मैंने इसी के साइज़ का कट कर लिया है। अब इस वॉलपेपर को हम इसके ऊपर लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा वॉलपेपर खोलना है, थोड़ा सा ही खोलना है ताकि हमारा पूरा चिपक ना जाए पहले से ही। तो मैं देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में थोड़ा सा खोलते हुए मैं वॉलपेपर को पूरे को इसके ऊपर पेस्ट कर लूँगी। तो पहले हमें वॉलपेपर को इसके ऊपर पेस्ट कर लेना है। तो ये छोटे मोटे आइडियाज़ होते हैं जो हम वेस्ट सामान से भी अपने सामान बना सकते हैं। तो बस वेस्ट चीज़ों का यूज़ करके हम अच्छी सी चीज़ों को बना के अपने घर को सेट करना है, या फिर कुछ ऐसी ट्रिक लगा के भी हम सामान को बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरा वॉलपेपर लगा लिया है। तो वॉलपेपर लगने के बाद यहाँ पर कॉर्नर्स में भी ऊपर मैंने इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखा था तो इसको डाल लिया है। बस बिल्कुल ब्लू कलर की जो लाइन थी मैंने इसको ऐसे ही रखा है ताकि थोड़ा सा डिज़ाइन हो जाए। तो देखिए इस तरीके से हमारा खुल के यहाँ पर एक pouch bag बन के बिल्कुल रेडी है। तो आप इस pouch bag को कैसे भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर चाहो तो बच्चे भी इसका, इसको किट की तरह यूज़ कर सकते हैं। देखिए बच्चे कुछ ना कुछ सामान, कलर्स, कैंची, लाइटर सब वगैरह कुछ ले जाते हैं। तो इस तरीके से आप बच्चों को भी यहाँ पर बना के दे सकते हैं। तो कुछ भी नहीं लगा, सिर्फ हमें यहाँ पर वॉलपेपर की ज़रूरत है। तो वॉलपेपर तो कॉमनली हमारे पास होता ही है। अगर आपके पास वॉलपेपर नहीं है तो इस तरीके का और कोई स्टिकर भी आप लगा सकते हो। यहाँ पर देखिए एक मैंने बैग को खाली रखा है, तो इसके अंदर जो खाली रखा है मैं इसके अंदर सारे घर की जो हमारे पास बैंक की डायरी या आधार कार्ड, राशन कार्ड जो भी होते हैं मैं उनको एक साथ रख रही हूँ ताकि हमें इधर उधर ढूंढना ना पड़े। तो ये मैं अलमारी में रखना है तो मैंने इसको डेकोरेट नहीं किया, इसको ऐसे ही रखा है और वो मैंने बच्चे के लिए बनाया था तो उसको डेकोरेट कर दिया है। तो इस तरीके से आइडियाज़ हम कैसे भी करके इसको बना सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक ही कैरी बैग ली है जो मेरी प्रिंटेड है। आप चाहो तो यहाँ पर प्लेन कैरी बैग का भी यूज़ करोगे तो आपका organizer काफ़ी अच्छा बनेगा। तो मेरे पास प्लेन कैरी बैग नहीं थी तो मैं आपको इसी से ही यूज़ करना बता रही हूँ। तो इसको मैंने देखिए इसको हाफ फोल्ड कर लिया है, इसको हाफ कट करके हाफ फोल्ड किया है। उतना ही कट करना है जितना हमें हाफ फोल्ड करना है। तो मैंने हाफ इसको देखिए कट कर लिया है। हाफ कट करने के बाद मैं इसको क्या करूँगी, उल्टा कर लूँगी, क्योंकि ये प्रिंटेड ज़्यादा है तो मैं इसको उल्टा कर लूँगी ताकि हमारा जो प्रिंटेड वाला पार्ट है वो अंदर की तरफ चला जाए।
तो इस तरीके से मैंने कैरी बैग को उल्टा कर दिया। उल्टा करने के बाद जो भी देखिए हमने पार्ट को कट किया था, इसको मैंने अंदर की साइड डाल दिया। डालने के बाद यहाँ पर हमारा ये नीचे से एक बैग बन गया है पाउच की तरह। तो अब इसको हम बीच में से स्टिच करेंगे ताकि हमारी टू पॉकेट बन जाए। तो यहाँ पर देखिए ये टू पॉकेट बन गई है। अब इसका मैं यूज़ बताती हूँ, आप इसको कहाँ यूज़ ले सकते हो। तो मैं तो यहाँ पर देखिए बेड के नीचे डाल पे इसको रिमोट या रखते हैं, रिमोट फ़ोन कुछ भी आप रख सकते हो। तो बेड के साइड में जब हम बैठे होते हैं तो हम इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो हमें रिमोट कहीं ढूँढने की या उठने की ज़रूरत नहीं होती। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारे पास टी शर्ट होती है वेस्ट। तो मैं यहाँ पर एक टी शर्ट ले रही हूँ और यहाँ पर टी शर्ट की मैं पतली पतली स्ट्रिप को कट कर लूँगी। तो नीचे ही थोड़ी मोटी पाइपिंग है तो मैं इसको पाइपिंग को पहले हटा देती हूँ। अगर आपके पास यहाँ पाइपिंग नहीं है तो आप सीधा डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो देखो इस तरीके से मैं यहाँ पर कट कर लूँगी। तो पहले मैं आपको यहाँ पर दो तीन कट कर रही हूँ, लेकिन मुझे यहाँ पर इसमें से एक ही स्ट्रिप चाहिए। तो मैं यहाँ पर देखिए जो नीचे जो पाइपिंग वाला पार्ट था उसको हटा दिया। हटाने के बाद इस तरीके से हम इसको खींच लेंगे ताकि हमारी डोरी पतली गोल और थोड़ी लंबी बन जाए। तो मैंने यहाँ पर तीन कलर्स लिए हैं, आप सिंगल कलर यूज़ लेके भी बना सकते हो। तीनों कलर्स को लेते हुए मैं यहाँ पर एक नोट लगा दूंगी और नोट लगाने के बाद जिस तरीके से हम चोटी बनाते हैं तो वैसे ही चोटी इसकी बना लेनी है। तो मैं तीन कलर का यूज़ करते हुए इसको चोटी बना लूँगी। पहले आपको जो कलर पसंद हो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पर देखिए इसकी चोटी बना ली है। उसके बाद यहाँ पर एक पुराना हेयर बैंड लेना है। तो मैंने यहाँ पर पुराना हेयर बैंड लेते हुए यहाँ पर ग्लू गन का यूज़ कर रही हूँ। तो आप यहाँ पर कोई भी फैब्रिक ग्लू का किसी का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर देखिए इस पूरे को जो हमने चोटी बनाई थी उसको पूरे हेयर बैंड में इसको इस तरीके से पेस्ट कर देना है। तो मैंने यहाँ पर ऊपर से इसको पेस्ट कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पर इसको सिर्फ पेस्ट करके सिंपल ही यूज़ करूँगी। आप चाहो तो इसके ऊपर फिर से फ्लावर वगैरह भी लगा सकते हो इसको और डेकोरेट करने के लिए, या फिर मोती भी लगा सकते हो। तो मैं इसको सिंपल सा हेयर बैंड रख रही हूँ। जो भी एक्स्ट्रा हमारा यहाँ पर डोरी है तो इसको हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसके कॉर्नर्स को अच्छे से इसी शेप में हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो देखिए मैंने इसी शेप में इसको अच्छे से पेस्ट कर दिया है। दूसरी साइड भी हम इसको पेस्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर छोटा सा फैब्रिक लेना है, क्योंकि हमें कॉर्नर्स को, नीचे के कॉर्नर्स को यहाँ पे छुपाते हुए अच्छे से इसको सेट कर देना ताकि यहाँ पर नीचे से लुक भी इसका अच्छा आ जाए। तो मैंने देखिए यहाँ पर दोनों तरफ से इस तरीके से पेस्ट कर दिया ताकि हमारा हेयरबैंड का नीचे का लुक अलग आ जाए। तो हमारा यहाँ पर हेयरबैंड बनके बिल्कुल रेडी है। ये देखिए इसके बाद हमने नेक्स्ट आइडिया में मैंने यहाँ पर जो कपड़े सुखाने वाली क्लिप होती है, clothesclip में उसी को ली है। तो इसको मैंने यहाँ पर इसमें छेद में से डाल लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर चारों क्लिप को डाल लूँगी। आपको जितनी डालनी है आप उस अपने अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पर साइड में एक नोट लगा लूँगी।
ताकि नोट इस तरीके से लगानी है कि हमारा यहाँ पर ये हुक की तरह बन जाए। तो इसी तरह मैंने दूसरी साइड भी हुक बना ली है। अब इसको आप क्या कर सकते हो, अलमीरा में अपने गेट पे इसको टंगा कर अपने सॉक्स, हैंकी वगैरह कुछ भी टांग सकते हो। मैं यहाँ पर आपको दीवार पे ही टांग के बता रही हूँ। तो इस तरीके से आप अपने clothesclip से ही organizer बना के रेडी कर सकते हो। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर देखिए मैंने फिर से एक कैरी बैग ली है जिसको मैंने ऊपर से ये पार्ट कट कर दिया है। उसके बाद थोड़ा सा यानी वन इंच मैंने पार्ट यहाँ पे कट किया है। उसी तरह दूसरी तरफ भी वन इंच का पार्ट लेते हुए मैं यहाँ पर इसको कट कर दूंगी। यहाँ पर कट होने के बाद अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ग्लू का यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पर फिर से ग्लू गन का ही यूज़ करूँगी। तो ग्लू गन का यूज़ पहले लगा लेते हैं, इसको बाद में फोल्ड करेंगे। तो हमें यहाँ पर ऊपर की तरफ मैं ग्लू लगा रही हूँ, आप चाहो तो यहाँ पर सिलाई भी लगा सकते हो। तो मैं इसको इस तरीके से यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूंगी और इसी तरह दूसरी साइड भी हमें यहाँ पर इसको फोल्ड करते हुए पेस्ट कर लेना है। अगर आप सिलाई करते हो तो आपका मजबूत बनेगा, लेकिन मैं यहाँ पर फैब्रिक पे ग्लू ही लगाती हूँ क्योंकि जो कैरी बैग है वो अच्छे से इस पर चिपक जाती है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये डोरी ली है। ये डोरी जो हम बरमुंडा लोअर लेके आते हैं उसके साथ ये की ही डोरी है। तो मैंने उस डोरी को हाफ कट कर लिया है कि जितनी हमें चाहिए उसके अनुसार मैंने इसको हाफ कट करके इसको अंदर मैंने डाल दिया है। एक तरफ डालते हुए वापस से उसी साइड से हम दूसरी साइड वापस इसको घुमा लेंगे। तो मैंने यहाँ पर डोरी को दोनों राउंड घुमाते हुए एक ही डोरी को मैंने दोनों साइड डाल ली है। वैसे ही उसी तरह दूसरी डोरी को भी दूसरी साइड से लेते हुए दोनों साइड डालते हुए डोरी को हम लगा लेंगे। मैंने यहाँ पर डोरी को डाल ली है। डालने के बाद यहाँ पर हम एक नॉट लगा देंगे दोनों तरफ से। उसके बाद देखिए हमारी छोटी सी पोटली बनके बिल्कुल रेडी है। तो उसके बाद आप इसको इसको इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हो। अब आप यहाँ पर चाहे ट्रैवल कर रहे हो या फिर आप ऐसे ही नॉर्मल पर्स में भी आप अपने यहाँ पर छोटे मोटे जो हम कॉस्मेटिक यूज़ करते हैं, यहाँ पर जब जाते हैं लिपस्टिक या फाउंडेशन या फेस वॉश डालने के लिए, छोटा सा सामान डालने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर देखिए ये बच्चों के कुछ टेडी है, तो ये टेडी तो फिर भी सिलाई इसकी फटी नहीं है, लेकिन कुछ देखिए इस तरीके से सिलाई इसकी फट गई थी। और तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ टेडी की तो मेरे पास पड़ेंगे अभी ही मैंने खोले थे और कुछ टेडी मैंने इसके निकाल के फाइबर निकाल के इकट्ठी करके रख ली थी। इस तरीके से फाइबर इकट्ठी हो गई थी मेरे पास काफ़ी। तो इस फाइबर को हम क्या करेंगे कि मैंने यहाँ पर एक कैरी बैग ली है, इस कैरी बैग के अंदर मैं इसको फिल कर दूंगी। तो हमें फिल करने के लिए पहले इसको अच्छे से खोल लेना है ताकि ये फुली फुली हो जाए, क्योंकि उसमें तो गांठ सी बन गई थी तो हम उसका यूज़ नहीं कर सकते थे। तो इस तरीके से देखिए इस तरीके से गांठ बनी हुई है, तो इसको हम खोलते हुए इसको फुला लेंगे ताकि हम जब इसके अंदर भरें तो हमारा पूरा फुला फुला लगे। तो इस तरीके से हमें इसको पूरा भर लेना है। अगर आपके पास ये फाइबर नहीं है तो आप यहाँ पर वेस्ट जो फैब्रिक होता है उस वेस्ट फैब्रिक से भी भर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैं पहले पूरे को इसको भर लेती हूँ।
तो यहाँ पर ये भर के बिल्कुल रेडी है। अच्छा सा मेरा सॉफ्ट भी बन गया है क्योंकि फाइबर का यूज़ किया तो ये सॉफ्ट ही बना है। उसके बाद आप इतना पार्ट कट कर लीजिए, कट नहीं करना चाहते तो आप इस तरीके से इस पार्ट को अंदर से फोल्ड कर दीजिए। फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हमारा देखिए ये कुशन बन के बिल्कुल रेडी है। अब आप इस तरीके से, मैंने यहाँ पर प्लेन कुशन को ही डेकोरेट किया था लेस लगा के ही। तो अब देखिए इस तरीके से कुशन हमारा बन के रेडी है। तो आप इस तरीके से कोई भी आप वेस्ट फैब्रिक लेके भी कुशन बना सकते हैं। अगर आपको मेरे सारे आइडियाज़ अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और कौन सा आइडिया आपको सबसे अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.